Hello everyone, welcome back. तो यार आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। फिलहाल मैं मॉस्को में हूँ, विदनखा के बाहर। विदनखा एक बहुत फेमस जगह है, अगर आप सर्च करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। तो टॉपिक के ऊपर आते हैं। तो टॉपिक ये यार कि बहुत लोग आप लोग में से पूछते हो यार ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में russia के अंदर किस तरीके की job with education, without education, किस तरीके की जॉब अवेलेबल है, क्या सैलरी स्केल है, किस तरीके से आप सारी चीज़ें कर सकते हो और कैसे आ सकते हो, और आने के बाद आपको कौन कौन चीज़ें नहीं करनी और कौन सी चीज़ें करनी है, और आने से पहले क्या सारी चीज़ें करनी है ताकि आप यहाँ पर पहुँचो, यहाँ का आपको वर्क वीज़ा या वर्क परमिट मिल पाए। तो ये सब एक्सप्लेन करने के लिए हमने आज एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट को बुलाया है और वो यहाँ है विशाल भैया। आपने पहले भी विशाल भैया को पुराने वीडियो में देखा होगा। विशाल भैया को ही स्पेशली इसलिए लेकर आया हूँ क्योंकि खुद विशाल भैया फाइव टू सिक्स इयर्स से russia के अंदर हैं एंड बहुत ही अच्छे लेवल पे काम कर रहे हैं, बहुत ही अच्छा पैसा छाप रहे हैं आज के डेट में। वो बताते नहीं है कितना छाप रहे हैं। तो अभी इस जर्नी में हम लोग पूरा एक व्यू इंजॉय करेंगे विदनखा का। भैया विदनखा के बारे में बताइए, विदनखा कैसा जगह है?
वदनहा एक एग्जीबिशन सेंटर है मॉस्को के अंदर, बहुत ही ज़्यादा फेमस प्लेस है, टूरिस्टिक प्लेस है।
हम्म
यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं आसपास के देशों से और जनरली वीकेंड्स में भी लोग जो है चिल आउट करने के लिए यहाँ पे आते हैं, अपने फैमिली के साथ घूमते हैं।
हम्म
अंदर हम खुद दिखा, आज देखेंगे भी, दिखाएंगे भी कि क्या क्या चीज़ें हैं, या कोई भी अगर एज ए टूरिस्ट आता है तो वो क्या क्या चीज़ें वदनहा के अंदर एक्सप्लोर करता है, वो चीज़ देखेंगे।
एक्सप्लोर कर सकता है। और इसी के साथ मैं और विशाल भैया आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में कि आप कौन कौन सी जॉब यहाँ आकर कर सकते हो और कितना पैसा कमा सकते हो और क्या प्रॉफिट है russia आने का। तो फिर चलें भैया, चलिए let's go.
चलिए चलते हैं।
ये पूरा व्यू चेकआउट करो और विदना का जो ये एंट्री गेट है उसका ये व्यू है और आप देख सकते हो ये कितना पॉपुलर प्लेस है भाई। मतलब लोगों की आप भीड़ पूरी देख सकते हो, लोग कितने लार्ज वॉल्यूम में, मतलब कितने लार्ज अमाउंट में लोग यहाँ पे हैं। एंड अब अपन अंदर घुसेंगे एंड अंदर का पूरा आपको व्यू दिखाते हैं। तो अगर आपको यहाँ पे काम करने का मौका मिलता है ना भाई, तो उसके साथ ही साथ आपको russia को एक्सप्लोर करने का भी मौका मिलेगा। क्या बोलते हैं भैया, है ना?
बिल्कुल मौका तो मिलेगा ही।
तो भाई आने का तो बहुत फ़ायदा। देखो कई बार क्या होता है ना कि यूरोपियन कंट्री में जाने के लिए जो प्रोसीजर है, चाहे वो एजुकेशनल प्रोसीजर हो या वर्किंग प्रोसीजर हो, काफ़ी टफ है, काफ़ी डिफिकल्ट है। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ उतना डिफ़िकल्ट नहीं है। यहाँ पे आप इजीली आ सकते हो, वर्क परमिट ले सकते हो या फिर एजुकेशनल के थ्रू आप आकर यहाँ काम कर सकते हो। तो वो डिपेंड करता है, वो अभी सारी चीज़ें हम लोग अभी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अब डिस्कस कर लेते हैं स्टार्टिंग से कि क्या क्या प्रोसीजर फॉलो करना है एंड किस तरीके से चीज़ें होती हैं। तो विशाल भैया सबसे पहले आप बताइए कि आप यहाँ पे कितने टाइम से हैं एंड क्या क्या चीज़ें करके आप यहाँ तक पहुँचे हो, और थोड़ा मतलब लोगों को गाइड करो भाई, क्योंकि अक्सर क्योंकि अक्सर सॉरी बीच में रोक दिया, क्योंकि अक्सर ना यूट्यूब पे अगर आप बहुत सारे वीडियोस देखोगे ना तो लोग कुछ भी मतलब बैठ के वीडियो बना दे रहे हैं एंड उस पर हज़ारों हज़ार व्यूज़ है, लेकिन सही प्रोसीजर कोई बताता नहीं है।
आ,
इसलिए मैंने आज आपको लेकर आया हूँ क्योंकि आप ज़ीरो से लेकर अब तक यहाँ पहुँचे हो, तो सारी चीज़ें बताओ आप।
आ, बात बिल्कुल सही है, क्योंकि YouTube पे बहुत सारी वीडियोज हैं जो लोगों को मिसगाइड करती हैं। उनके अंदर एक ऐसा मिस इन्फॉर्मेशन दिया जाता है कि यहाँ पे बहुत सारा जॉब है, बहुत आसानी से मिल जाती है और लोग इस लालच में यहाँ चले आते हैं। हालांकि जो सच्चाई है वो ऐसी नहीं है। यहाँ पे मेरी शुरुआत हुई थी जब मैं मास्टर्स करने के लिए यहाँ पे आया था। मुझे रशियन गवर्नमेंट की तरफ से एक स्कॉलरशिप मिली थी।
हाँ हाँ
आ, मैंने वो स्कॉलरशिप के ऊपर यहाँ पे मास्टर्स किया। मास्टर्स करने के साथ मेरी इंटर्नशिप एक कंपनी में आ, लगी, वहाँ मैंने इंटर्नशिप किया। फिर उस कंपनी ने मुझे आ, फुल टाइम पे रखा, वहाँ पे मैंने जॉब करा लगभग डेढ़ साल।
रखा।
उसके बाद फिर से मैंने कंपनी चेंज की और उसके बाद मतलब जैसे अपने इंडिया में होते हैं कि आप कंपनी चेंज करते हैं, स्विच करते हैं और आपकी सैलरी बढ़ती चली जाती है, तो बिल्कुल वही प्रोसीजर था।
हम्म स्विच करते हैं। एग्जैक्टली। हम्म
तो सब कुछ इतना आसान तो नहीं था। हाँ, मास्टर्स कंप्लीट करना पड़ा, लैंग्वेज सीखनी पड़ी। बिना उसके अगर कोई आपको बोलता है कि यहाँ पे जॉब मिल जाएगी, वो भी वाइट कॉलर जॉब, तो वो बिल्कुल गलत है और वो आपको बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहा है।
तो नहीं मिलती है, वो सच है। एग्जैक्टली। तो भैया ये बताइए कि आपने ये तो बोल दिया कि आप मतलब आपको जॉब मिल गई थी, पर आपने ये नहीं बताया कि आपने कितना मेहनत किया था और आपको लैंग्वेज सीखना पड़ा था।
लैंग्वेज सीखने में तो मुझे लग गया लगभग दो साल कम से कम लगे थे। लैंग्वेज आज भी मुझे पूरे तरीके से तो नहीं आती है, क्योंकि रशियन लैंग्वेज जो है वो दुनिया की एक बहुत ही tough language, difficult language है।
हाँ हाँ difficult, tough tough language
वो इतनी आसानी से कोई भी नहीं नहीं सीख सकता।
नहीं सीख सकता है,
तो लैंग्वेज तो उस पर तो अभी भी मेरा काम चल रहा है, लेकिन हाँ ये है कि लैंग्वेज यहाँ पे अगर आपको जॉब करनी है, चाहे वाइट कॉलर चाहे कोई भी, चाहे किसी भी इंडस्ट्री में, तो आपको लैंग्वेज आनी ही चाहिए।
तो लैंग्वेज आनी चाहिए।
आप इंग्लिश के बेसिस पे जॉब नहीं कर सकते। अगर वो जॉब करते हैं तो हो सकता है वो कुछ अनऑफिशियल या कुछ स्कैम टाइप का जॉब हो जो आपको चल के आगे प्रॉब्लम दे सकता है, यहाँ तक कि डिपोर्ट भी किया जा सकता है।
फ्रॉड काम हो। एग्जैक्टली एग्जैक्टली. और हम लोग इसके बारे में भी बात करेंगे कि क्यों इंडियंस को अक्सर यहाँ से Russia में या तो एयरपोर्ट से या फिर यहाँ आने के बाद जॉब से डिपोर्ट किया जाता है। ये सच्चाई आपको कोई नहीं बताता भैया, कोई नहीं बताता ये सच्चाई।
बिल्कुल, अभी आ, दो दिन पहले जब हम लोगों ने बात की थी, मैंने बताया था कि वो एक दिल्ली से जो बंदा था उसको एक एजेंट ने लैंग्वेज कोर्स के नाम पे, जॉब दिलवाने के नाम पे उसको ठग लिया, बाकी बाद में फिर उसके पैसे भी चले गए।
हाँ एग्जैक्टली. भाई ढाई लाख रुपए उससे ठगा था। उसने मेरे को यूट्यूब चैनल पे देखने के बाद मेरे को मैसेज किया था, तो मैं तभी दुबई में था, मैंने भैया को नंबर दिया था, भैया ने बात किया, उसने पूरा चैट शेयर किया और भाई उसने जैसे ही मॉस्को पे लैंड किया ना, वहाँ से उसको वापस डिपोर्ट कर दिया गया। तो ये भी कहानी जो है हम आपको पूरी अभी आगे बताएंगे। पूरा सीन चेकआउट करो। अभी हम लोग जस्ट विदिनका के जो पीछे वाला पार्क है उधर आए हैं और देख सकते हो सूर्य देवता भी नीचे जा चुके हैं अभी। और अब हम आते हैं वापस टॉपिक के ऊपर। भाई देखो, जॉब के टॉपिक के आने से पहले ना हम लोग आपको एक स्टोरी बताते हैं छोटा सा कि इंडियंस को आखिर यहाँ पे आज के डेट में क्यों डिपोर्ट किया जा रहा है। तो भैया बताइए।
और जहाँ तक रिपोर्ट करने की बात है, बहुत सारा ऐसा मतलब केसेस सामने आए हैं जिसमें एजेंट्स जो हैं अपने यहाँ बहुत सारे लोग हैं जो जॉब खोजते हैं, भले उनके पास एजुकेशन हो ना हो, उन्हें लगता है कि वो बाहर जाएंगे तो बहुत ज़्यादा पैसा कमाने लगेंगे और इस चक्कर में वो एजेंट्स को पैसे देते हैं।
एग्जैक्टली।
एजेंट्स को आप एक बार पैसे देते हैं, वो आपको अक्सर tourist visa, student visa issue करवाता है।
हम्म
आप जब इमिग्रेशन या पासपोर्ट कंट्रोल पे आते हैं तो उनको पता चल जाता है कि आपका जो मेन मोटिव है वो पढ़ाई का नहीं है, आपका मेन मोटिव है जॉब करने का, क्योंकि वो आपकी वो इंटेलेक्चुअल एक्टिविटीज़ के चलते वो गेस कर लेते हैं, उनका ये रोज़ का काम होता है और उससे वो पकड़े जाते हैं।
मोटिव है जॉब करने का। हम्म हम्म
जब वो, क्योंकि जाहिर सी बात है ना, कोई छियालीस साल का आदमी अगर यहाँ पे लैंग्वेज का कोर्स करने आए तो एक सिंपल सा आ जाता है माइंड में डाउट कि भाई वो इस, इस उम्र में जहाँ तक लोग सेटल हो जाते हैं वो अभी भी लैंग्वेज का कोर्स करने आया है, क्या रीज़न हो सकता है।
वो एक आ जाता है माइंड में। हम्म एग्जैक्टली, तो एक रेड फ्लैग है।
और उसके बाद बहुत सारे लोग चूँकि पढ़े लिखे नहीं होते हैं, चाहे उनके पास बेसिक एजुकेशन नहीं होती है, वो ये बोलते हैं कि बस हम लैंग्वेज कोर्स करने आते हैं।
हम्म
जनरली लैंग्वेज कोर्स Russia इसलिए करवाता है स्टूडेंट्स को ताकि वो आगे जब मास्टर्स या पी एच डी करे तो उनको सहूलियत हो उस चीज़ को सीखने में, समझने में।
या पी एच डी करें। हम्म
लेकिन यहाँ पे लोग जो लैंग्वेज कोर्स के माध्यम से आते हैं उन्हें लगता है कि वो आते ही उन्हें जॉब मिल जाएगी और उस चक्कर में फिर वो डिपोर्ट किए जाते
प्लस भैया जब लोग आते हैं ना तो उनके माइंड में भी ये होता है, जैसा उस बंदे ने भी हमारे से पूछा था कि भाई आते ही हमारे को जॉब कब से मिल जाएगी, कैसे मैं जॉब करूंगा। तो वो एक सारी चीज़ें हैं, मतलब जो भी बंदा जो भी इंडिया से एजेंट आप लोगों को भेजता है ना, अगर वो आपके माइंड में ये डाल रहा है कि भाई तुमको जाते ही इतने लाख रुपए का जॉब लग जाएगा, तो भाई ये एकदम सैड और बिटर रियलिटी है कि ऐसा कुछ नहीं होता है। मैं एक साल से हूँ, भैया छः साल से यहाँ पे हैं, एंड हम दोनों ये चीज़ बोल रहे हैं Russia में होने के बावजूद भी।
हैं। नहीं, सबसे बड़ी चीज़ एक मतलब ये भी होती है कि जब आप पासपोर्ट कंट्रोल या इमिग्रेशन पे होते हैं ना तो वो आपका फ़ोन चेक कर कर सकते हैं।
एग्जैक्टली, हाँ हाँ हाँ
और हाँ, इस बंदे के केस में ऐसा ही हुआ। दो दिन पहले उसने पासपोर्ट कंट्रोल ऑफिसर था, उसने उनका फ़ोन चेक किया और फ़ोन तो उसने बहुत सारे मैसेज उसे मिल गए होंगे जहाँ पे वो जॉब के रिगार्डिंग बात कर रहा है, चाहे लोगों से पूछ रहा है, और बस वही उनके लिए काफ़ी है वो डाउट के लिए।
हाँ बताया था उसने। हम्म एग्जैक्टली,
अगर उनको डाउट हो गया तो वो डिपोर्ट कर देंगे, उनमें उसका उनका कुछ भी नहीं जाना है, सारा नुकसान आपका होगा।
कुछ नहीं जाना है,
आपका एजेंट जो है वो भी पैसा ले गया और उसके साथ साथ जो है आप आपने कहीं से लोन लिया है, कर्ज लिया है, अब आप चुकाते रहेंगे साल मतलब ज़िंदगी भर।
वो सब आप चुकाते रहिए बैठ के,
मेरे हिसाब से इससे बढ़िया आप इंडिया में ही कोई जॉब करें, कम पैसे का करें, वो ज़्यादा बढ़िया है यहाँ तक।
लेकिन इस तरीके से ना आए, इस तरीके से ना आए आप।
बिल्कुल, ये एक इलीगल है पूरे तरीके से और इसका इफेक्ट पूरे इंडियंस के ऊपर पड़ता है, इमेज ख़राब हो जाती है।
हाँ इस तरीके से ना आए। हाँ एक इमेज खराब होती है यार। विशाल भैया, हम लोगों ने इतनी सारी चीज़ें सैड रियलिटी तो Russia के बारे में बता दी, लोग अभी डिमोटिवेट हो गए होंगे। अब ये बताइए कि यहाँ आने का और फ़ायदा क्या है, मतलब लोग कैसे आ सकते हैं, कितना पैसा कमा सकते हैं और क्या बेनिफिट्स मिलेगी उनको यहाँ आने के बाद, उस पर बात कर लेते हैं।
अगर कोई भी अपने इंडिया से माइग्रेट होने होना चाहता है, उसके लिए सबसे बढ़िया तरीका यही होता है कि पहले आपको अपना एक बेसिक एजुकेशन अपने देश में कंप्लीट करना होता है।
हम्म हम्म
उस एजुकेशन के बेस पे या जो भी आपका प्रोफेशन है, चाहे जिस फील्ड में आप इंटरेस्टेड हैं, उस फील्ड में आपको यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ खोजनी होती हैं, क्योंकि यहाँ की कंपनीज आपको डायरेक्टली नौकरी नहीं दे सकती, चाहे आपको कितना भी एक्सपीरियंस हो, अनटिल अनलेस आप कोई बहुत ही हाईली स्किल्ड है।
नहीं मिलता है, सही बात है,
अगर आप बहुत हाईली स्किल्ड हैं तो आप बहुत ज़्यादा पैसा इंडिया में ही कमा सकते हैं, जाहिर सी बात है।
सही बात है।
तो अगर आपको धीरे धीरे इस्टेब्लिश करना है तो आपको पहले एक ऐसी यूनिवर्सिटी खोजनी होगी जो आपको यहाँ पे एजुकेशन देगी उस फील्ड में, प्लस साथ साथ आपको लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा काम करना होगा।
हम्म
आ, ये दो चीज़ें अगर आप कर लेते हैं, यूनिवर्सिटी और प्लस लैंग्वेज अगर आप कर लेते हैं, उसके बाद आपकी इंटर्नशिप अगर किसी कंपनी में लगती है और उस कंपनी में आप एक इंटर्नशिप करने के बाद अगर वो कंपनी को आपका काम अच्छा लगता है, वो आपको एक फुल टाइम फुल फ्लेज आपको एज ए प्रोफेशनल आप वहाँ पे एक काम कर सकते हैं और फिर आपकी जो भी सैलरी होगी वो आपको आपके हाथ में मिलने लग जाएगी।
हम्म मिलेंगे। तो सैलरी से एक मुद्दा पूछना चाहता हूँ, आपकी सैलरी क्या है?
Uh, मेरी सैलरी अगर ऑन एन एवरेज यहाँ पे सबकी सैलरी अच्छी होती है बहुत ज़्यादा। हाँ, अगर आप कुछ ऐसा काम करते हैं जैसे कि मैकडोनल्ड्स, चाहे के एफ सी, बर्गर किंग या कोई भी ऐसा नॉन वाइट कलर जॉब, तो उसमें आपकी सैलरी थोड़ी कम होती है बाकी लोगों के मतलब बाकी प्रोफेशनल्स के मुकाबले। लेकिन आप अगर कोई प्रोफेशनल हैं, जैसे कि मैंने बी टेक करा हुआ है, फिर मैंने यहाँ मास्टर्स करा है, अभी मैं पी एच डी कर रहा हूँ, तो उस हिसाब से फिर आपकी अच्छी सैलरी मिलती है कि आप अच्छा खासा पैसा बचा सकते हैं, घर भी बेच सकते हैं और डेली एक्टिविटीज़ के साथ साथ आप साल में दो बार आप बाहर भी जाके घूम सकते हैं। मतलब मुझे अच्छा लगता है, मैं खुद जो है आ, हर छः महीने पे कभी ना कभी किसी नए देश में जाके घूमता हूँ, तो वो चीज़ें आपको मतलब प्रिविलेज मिल मिलता है।
<laughs> मिलता है। भाई देख रहे हो ना भैया कितने तेज़ हैं, अभी भी सैलरी डिस्क्लोज नहीं करा, बाकी सारी चीज़ें गिनवा दी हैं, तो समझ जाओ कि मतलब अच्छी खासी सैलरी है, बंदा समझदार है इसलिए बता नहीं रहा है। तो भैया मेरे को एक सबसे इंपॉर्टेंट बात बताइए जो इस पूरे वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है। मेरे पास बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि सिद्धार्थ भाई आज की डेट में ना, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में जो वो लोग हैं जिनके पास ना एजुकेशन है ना रशियन लैंग्वेज है, तो वो लोग जब यहाँ आना चाहते हैं तो किस प्रकार से कौन सी जॉब्स उनको मिलेंगी, कितना वो घंटे के हिसाब से या महीने के हिसाब से या हफ्ते के हिसाब से कितना कमा सकते हैं एंड किस तरीके से आ सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा आप इन लोगों को बता दीजिए।
आ, जो भी लोग ऐसे हैं जो जिनके पास कोई एजुकेशन नहीं है या बहुत कम एजुकेशन है और वो फिर भी यहाँ पे आके पैसा कमाना चाहते हैं, तो उनके लिए सबसे बढ़िया तरीका होता है कि वो स्टूडेंट वीज़ा पे यहाँ पे आ सकते हैं और पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं। स्टूडेंट वीज़ा और स्टूडेंट वीज़ा आपका स्टूडेंट वीज़ा ही होना चाहिए, ना कि टूरिस्टिक वीज़ा।
ऑथेंटिक वीज़ा, एग्जैक्टली।
प्लस आपको पासपोर्ट कंट्रोल क्लियर करने का तरीका आना चाहिए, आपकी ग्रूमिंग अच्छी होनी चाहिए, आपका लुक जो है वो मैटर करता है पासपोर्ट कंट्रोल पे,
और आप क्या बोल रहे हो, क्या नॉलेज है आपके पास, और आप जहाँ जा रहे हो क्या वहाँ जाने के लिए आप श्योर हो, आपको जगह का एड्रेस पता है, वो सारी चीज़ें वो लोग पूछते हैं
क्योंकि वो पूछते हैं कि आपका फ्यूचर प्लान क्या है, आप इस लैंग्वेज कोर्स करने के बाद आप क्या करेंगे, कौन सी यूनिवर्सिटी ज्वाइन करेंगे, तो उसके लिए आपको पहले से प्रिपेयर करना होता है। नहीं अगर आता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, आपको बहुत सारे लोग हैं जो हेल्प कर देंगे। और दूसरी चीज़, पे स्केल कैसा होता है, तो पे स्केल अच्छा होता है अगर आप पार्ट टाइम जॉब करते हैं। यहाँ पे चार से पाँच हज़ार रुपये आठ से बारह घंटे का आपको मिल जाता है यहाँ पे।
आराम से।
और अगर आप फूड डिलीवरी का काम करते हैं, तो उसमें लगभग दो से ढाई लाख रूबल्स तक लोग यहाँ कमा लेते हैं महीने।
और ये मत सोचना कि मैंने ऐसी हवा में बोल दिया है, मैं भी पार्ट टाइम जॉब करता हूँ। आईफोन भी जो खरीदा है ना फिफ्टीन प्रो मैक्स अपने पैसे से खरीदा है, गिम्बल लिया है भाई वो भी अपने पैसे से खरीदा है, और बहुत सारी चीज़ें हैं कभी दिखा दूंगा आपको। तो सारी मैंने एक साल के अंदर अपने पैसे से खरीदा है, तो सोच लो कि कितना पैसा है। और मैं कुछ भी झूठ नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि मेरे को वैसे व्यूज़ चाहिए नहीं मेरे चैनल पर जो फेक कमेंट्स या फेक तरीके से लाया जाए। जो भी बात है भैया भी देख लो भाई, छः साल से यहाँ पे, तो मैंने बहुत रिक्वेस्ट करके इनको लाया हूँ, फ्री होते नहीं है, बहुत ही मिन्नतें कराए फिर भैया आए।
नहीं, जाहिर सी बात है कि देखो तुमने जो भी अचीव किया है उसके लिए तुमने भी मेहनत करी है, तुमने भी लैंग्वेज को सीखा है, तुम सीख रहे हो, तो वो चीज़ लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट होता है यहाँ पे जॉब करने के लिए।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
अगर आपके पास लैंग्वेज की अच्छी खासी नॉलेज है तो आपको जॉब अच्छे से मिल जाएगी यहाँ पे, उसकी कोई टेंशन नहीं है। प्रॉब्लम है कि आप कितना उस फील्ड में मेहनत करते हैं और कितना आप कमा सकते हैं।
एग्जैक्टली. और इन सब में हम दोनों ही एक बात को एक सहमति के साथ ऐड करेंगे कि भाई जब यही आप एक इंडियन हो, एक इंडियन होने के नाते जब यहाँ पे आओगे तो कभी भी किसी गलत चीज़ में इन्वॉल्व मत होना, किसी के ऊपर गलत कमेंट मत करना और अपना बिहेवियर सही तरीके से रखना, क्योंकि आने के बाद ना भाई लोग आपको जज करते हैं और उससे जो बाकी लोग हैं या तो उनके लिए रास्ता खुलता है या रास्ता बंद होता है। तो किसी के साथ भी ऐसा काम मत करो कि जिससे आपकी एक गलती की वजह से ना सभी इंडियंस को जज किया जाए। क्या बोलते हैं भैया?
बिल्कुल बिल्कुल, मेरे हिसाब से बिल्कुल आपको ऐसा बिहेव करना चाहिए क्योंकि आप एज ए एम्बेसडर हैं अपने देश के लिए यहाँ पे, और आपका बिहेवियर ही आपके कल्चर को लोगों के बीच में पहुँचाता है, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
Exactly exactly. भाई ये सारी चीज़ें थी एंड I hope कि हम दोनों ने आपको जो भी चीज़ें समझाई है ना, और अगर आपने वीडियो पूरा देखा होगा तो आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी और किस तरीके से आना है, क्या क्या चीज़ें करनी है एंड कितना पैसा आपको मिल सकता है यहाँ पे, तो वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ, आ गई होंगी। तो फिर इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं किसी और टॉपिक में, किसी और जगह पे, किसी और लोगों के साथ। तब तक के लिए दस विधानिया।
दस विधानिया।